Hello everyone, good morning, welcome to all of you on this Achievers Academy YouTube channel. तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं HTET 2020 का केमिस्ट्री, PGT Chemistry के पेपर सॉल्यूशन को डिस्कस करेंगे। इससे पहले हम HTET 2021 के PGT Chemistry के पेपर सॉल्यूशन के जो 60 क्वेश्चन है वो हम कंप्लीटली डिस्कस कर चुके हैं दो पार्ट के अंदर। तो अगर अभी तक आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो आप इसी चैनल पे जाके प्लेलिस्ट के अंदर वो वीडियो देख सकते हैं जहां हमने HTET 2021 के पेपर को कंप्लीटली सॉल्व कर लिया है। अब ये HTET 2020 का पेपर स्टार्ट किया है, ये HTET 2020 के पेपर का आपका Part-1 है एंड इसके बाद आपका Part-2 है। That means कि आपके PGT Chemistry में 60 क्वेश्चंस रहते हैं, तो उसमें से 30 क्वेश्चंस हम आज के पार्ट में डिस्कस करेंगे और 30 हम नेक्स्ट सेशंस के अंदर डिस्कस करेंगे। सो, आइए स्टार्ट करते हैं session. This some information about me and आपका Achievers Academy पर PGT Chemistry के लिए कंप्लीट बैच अवेलेबल है, पूरा डिटेल्ड बैच है जो कि आपका स्क्रीनिंग एग्जामिनेशंस के लिए, K.V.S, NVS, HTET, REET placement examinations के लिए कंप्लीटली हेल्पफुल रहेगा। तो आप सब इस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं अगर आपको डिटेल में सिलेबस कवर करना है अपने PGT examinations के लिए। तो आइए स्टार्ट करते हैं अपना क्वेश्चन डिस्कशन फर्स्ट क्वेश्चन से। सबसे पहले क्वेश्चन नंबर 1 को डिस्कस करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 1 आपका है the correct reactivity order for electrophilic addition reactions of following compound is. तो यहाँ आपको बोला गया है कि रिएक्टिविटी ऑर्डर आपको बताना है इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन के लिए। तो देखो इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन के लिए रिएक्टिविटी ऑर्डर की जब भी बात होगी तो वहाँ हमें देखना है कि हमारा जो एल्कीन है वो कितना इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कैरी करता है। जो जितना ज़्यादा इलेक्ट्रॉन डेंसिटी एल्कीन के पास होगा उसमें उतना ही ज़्यादा आपका इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन का रेट या उसकी रिएक्टिविटी सबसे ज़्यादा हो जाएगा। तो जैसे नाइट्रो ग्रुप देखो, नाइट्रो ग्रुप क्या है, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है। Nitro group is electron withdrawing group, तो इसकी रिएक्टिविटी सबसे कम होगी क्योंकि फर्स्ट, सेकंड और थर्ड ऑप्शन में कहीं पर भी नाइट्रो ग्रुप इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग की फॉर्म में नहीं है। तो फोर्थ की रिएक्टिविटी यहाँ सबसे कम है, यहाँ सबसे कम है, तो आपने दो ऑप्शंस को एलिमिनेट कर दिया। उसके बाद ये देखो ऑप्शन नंबर 3, इसके अंदर दो फिनाइल ग्रुप लगे हुए हैं, एक मिथाइल ग्रुप लगा हुआ है। तो पाई बॉन्ड पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी काफी ज्यादा इंक्रीज कर रहा है और पाई बॉन्ड पर काफी ज्यादा इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इंक्रीज करने से क्या होगा, आपका जो इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन होगा वो थर्ड केस में सबसे ज्यादा हो जाएगा आपका। तो ये ऑप्शन भी आपका एलिमिनेट हो गया, ठीक है। उसके बाद आपके पास यहाँ एक फिनाइल है, दो मिथाइल है, तो उसके बाद फिर सेकंड आ गया आपका, और फिर फिनाइल ओनली है तो फिर फर्स्ट आपके पास रिएक्टिविटी में आ गया। तो क्वेश्चन नंबर 91 के लिए जो सही आंसर है वो सेकंड सही आंसर है, क्योंकि हमें ये देखना है कि जो हमारी एल्कीन है वो कितनी ज़्यादा इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कैरी आउट करता है, उतना ही उसके अकॉर्डिंगली उसका इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन का रेट हो जाएगा। तो for question number 19 correct answer will be 2। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 92 करिएगा, लास्ट क्वेश्चन इज 91, 92 आ गया अब आपका।
Which of the following statement about the interstitial compound is incorrect? तो देखो इंटरस्टिशियल कंपाउंड्स क्या होते हैं आपके, इंटरस्टिशियल कंपाउंड वो होते हैं जैसे कि हम समटाइम्स क्या करते हैं कि ग्रेफाइट के लेयर्स हैं उसके अंदर हमने कहीं कार्बन एटम्स को इंसर्ट कर दिया तो वहाँ आपके पास इंटरस्टिशियल कंपाउंड्स बन जाते हैं आपके पास। K C eight is one of the example. तो इस केस में इन्होंने प्रॉपर्टी के बारे में आपसे पूछा है, they have higher melting point than the pure metal. तो इनका जो मेल्टिंग पॉइंट होता है वो प्योर मेटल से हाई होता है, बिल्कुल सही बात है। They retain metallic conductivity, yes metallic conductivity metals की भी होती है और इंटरस्टिशियल कंपाउंड्स का भी होता है। केमिकली रिएक्टिव, देखो इनकरेक्ट स्टेटमेंट की बात करना है तो जो थर्ड है हमारा वो क्या हो जाएगा, इनकरेक्ट स्टेटमेंट हो जाएगा, क्योंकि जो इंटरस्टिशियल कंपाउंड्स होते हैं वो जनरली क्या होते हैं, नॉन रिएक्टिव होते हैं। इनको हम बोल सकते हैं कि ये जनरली क्या रहते हैं, नॉन रिएक्टिव होते हैं, या हम इनको बोल सकते हैं कि ये जनरली हमारे कैसे होते हैं, इनर्ट होते हैं हमारे, ठीक है। तो ये हमारे कैसे रहते हैं, इनर्ट रहते हैं। तो these are chemically non reactive. तो इनकरेक्ट स्टेटमेंट कौन सा हो गया आपका 92 का, थर्ड स्टेटमेंट आपका इनकरेक्ट हो गया है। उसके बाद 93 करिएगा। अब 93 में देखो डेंसिटी निकालना है, the density of caesium bromide is. अब डेंसिटी के लिए हमारे पास फॉर्मूला है density is equal to Z which is number of atoms into M that is the molar mass divide by Na into में एवोगैड्रो नंबर into में A cube is the edge length. अब यहाँ हमारे पास क्या है कि इस केस में हमें सीजियम ब्रोमाइड के लिए जो Z की वैल्यू पुट करनी है, देखो क्योंकि सीजियम ब्रोमाइड बीसीसी में है तो बीसीसी में आप बोलोगे सर बीसीसी में तो Z का वैल्यू 2 होता है, बट यहाँ हमें सीजियम ब्रोमाइड के लिए एक पुट करना है क्योंकि पूरा सीजियम ब्रोमाइड का तो एक ही यूनिट होगा। हाँ, total number of atoms in BCC will be 2, but जो दो एटम्स हैं वो एक ब्रोमीन और एक सीजियम है, तो सीजियम ब्रोमाइड का एक ही मॉलिक्यूल है आपका। तो Z की वैल्यू यहाँ कितनी पुट करोगे, 1 पुट करोगे, इंटू एम आप ऐड कर दो 133 प्लस 80, 133 प्लस 80 को ऐड कर दो M, divide by Avogadro number is 6.022 into 10 raised to power 23 and into A is given as 436.6 picometer, 436.6 picometer and यहाँ आंसर देखो किसके अंदर निकालना है हमें, ग्राम सेंटीमीटर क्यूब के अंदर निकालना है। तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको पिकोमीटर को पहले मीटर में कन्वर्ट करना पड़ेगा, देन सेंटीमीटर में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो 1 picometre is equal to 10 raise to power minus 10 metre, 10 raise to power minus 12 metre and in centimetre 10 raise to power minus 10 metre. तो 436.6 का cube into 10 raise to power minus 30 ये कर दोगे आप। तो यहाँ से आपकी जो डेंसिटी आप कैलकुलेट करना निकल के आ जाएगा आपका 4.25 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब, ठीक है। तो ये एक बार आप कैलकुलेट कर लेना by the help of the calculator, तो ये आपका आंसर आ जाएगा 4.25 gram per centimetre cube is the correct answer for this question number 93।
having option number four, 4.25 gram per centimetre cube. Units का काफी ध्यान देना है इस क्वेश्चन के अंदर, क्योंकि यूनिट्स में जनरली गलती करवा देता है एग्जामिनर आपसे। क्वेश्चन नंबर 94, अब 94 में क्या है, an organic compound having molecular formula C three H six O gives triplet, मतलब ये एनएमआर स्पेक्ट्रोस्कोपी का क्वेश्चन है। आपको 1.05 ppm पे ट्रिपलेट मिल रहा है, क्वार्टेट मिल रहा है 2.3 ppm पर, और सिंगलेट मिल रहा है 9.77 ppm पर इन एनएमआर स्पेक्ट्रोस्कोपी। देखो बहुत ही इजी है एनएमआर स्पेक्ट्रोस्कोपी, अगर आपने थोड़ा सा भी पढ़ा है कभी तो। जो ये 9.7 ppm का सिग्नल मिलता है या फिर 9 से ऊपर 10 पर, 11 पर, 12 पर हमें जो भी सिग्नल रहता है वो हमारा एल्डिहाइड्स की वजह से रहता है आपका, या एसिड्स के साथ प्रोटॉन लगा है उसकी वजह से रहता है। तो इस ऑप्शन के अंदर जो एल्डिहाइड है वो सिर्फ आपके एक ही ऑप्शन में दे रखा है, दैट इज ऑप्शन नंबर 4। तो 94 के लिए आपका सही आंसर क्या हो जाएगा, 4 हो जाएगा। क्योंकि देखो आपका जो ये HTET एग्जामिनेशन है इसके अंदर पूरा क्वेश्चन सोल्व करने नहीं बैठ सकते, वहां पे आपके पास इतना टाइम नहीं होगा, आपको एक मिनट के अंदर ही एक क्वेश्चन करना होगा। और मैं तो ये बोल रहा हूँ आप एक मिनट मत लगाइए, उस पर 30 सेकंड से 40 सेकंड के अंदर ही क्वेश्चन करिए। जो सिर्फ एक वैल्यू को ढूंढना है आपको और उस वैल्यू के बेसिस पे आपका पूरा का पूरा क्वेश्चन सोल्व हो जाता है यहाँ, ठीक है। तो इसमें 9.7 ppm की वैल्यू ही बता देता है कि बाकी कहीं पर ये वैल्यू आपका नहीं आ रहा, and that is the aldehyde. तो 94 के लिए आपका आंसर आ गया 4, ठीक है। 95 नंबर करिए। अब 95 नंबर क्या है, on addition of 1 ml solution of 10% NaCl to 10 ml gold sol in presence of 0.025 gram of starch, the coagulation is just prevented. The gold number of starch is, अब हमें गोल्ड नंबर निकालना है। देखो सबसे पहले तो गोल्ड नंबर की डेफिनेशन देख लेते हैं क्या होती है। तो यहां मैंने साइड में लिखा हुआ है डेफिनेशन, यहां देखो the number of milligrams of a protective colloid required to prevent the coagulation of 10 ml gold sol when 1 ml of 10% NaCl solution is added is called the gold number. मतलब कि जो हमें, हमें कोलोइड का, जो प्रोटेक्टिव कोलोइड का मास लेना है वो हमें मिलीग्राम में लेना है, that is in the milligram. अब मिलीग्राम में लेना है तो यहां देखिएगा आपके पास ये आपको स्टार्च ग्राम में दे रखा है। आप सबसे पहले चेक कर लीजिए कि बाकी सब चीजें वही है क्या। देखो 1 एम एल ऑफ 10%, हाँ जी 1 एम एल ऑफ 10% है। उसके बाद 10 एम एल गोल्ड सोल, हाँ 10 एम एल गोल्ड सोल। मतलब कि सीधी सी बात है, यहां से जो हम अपना ये जो वेट हमें गिवन है 0.025 ग्राम, अगर मैं इसको कन्वर्ट कर दूं मिलीग्राम के अंदर तो that is the gold number only. हमें कुछ भी कैलकुलेशन इसके अंदर नहीं करनी है। आप डर जाओगे इसमें न्यूमेरिकल देख के कि न्यूमेरिकल है, हमें टाइम लगेगा, छोड़ देंगे, लेकिन कुछ नहीं करना। 0.025 ग्राम को आपको क्या करना है, आपको इसको 0.025 into ten raise to power minus three milligram, milligram में कन्वर्ट करना है, ठीक है, टेन रेज टू पावर प्लस थ्री, क्योंकि मिलीग्राम में तो आपका ten raise to power plus three milligram, ठीक है। तो यहाँ से जब आप करोगे तो इससे क्या आ जाएगा आपका आंसर 25 मिलीग्राम आपका आंसर आ गया, और आपका ऑप्शन नंबर ए सही है। ये जो 25 मिलीग्राम आया है this is the gold number only, ये हमारा क्या है, यही हमारा गोल्ड नंबर है, ठीक है। अगर डेफिनेशन ध्यान से देखोगे तो this is nothing but the gold number, और हमें स्टार्च का गोल्ड नंबर ही निकालना है। तो इसके लिए जो सही आंसर हो गया 95 के लिए फर्स्ट हो गया आपका सही आंसर, ठीक है। उसके बाद 96 देखिएगा, 96 में क्या है, which of the following statement is not true, कौन सी स्टेटमेंट इसमें से सही नहीं है। कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री का इजी क्वेश्चन है आपका। देखो halide ligands forms high spin complex, तो हैलाइड आपके होते हैं अगर हम बोलें तो क्लोरीन, फ्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडाइड, और जो कि वीक लाइगेंड्स होते हैं, और वीक लाइगेंड हमेशा ही हाई स्पिन कॉम्प्लेक्स बनाते हैं, तो ये स्टेटमेंट तो बिल्कुल सही है। Strong ligands form low spin complex, ये बिल्कुल भी, ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट है कि जो स्ट्रॉन्ग लाइगेंड्स होते हैं वो लो स्पिन कॉम्प्लेक्स बनाते हैं, बिल्कुल सही है। अब यहाँ देखो कि इस केस में आपके पास यहाँ क्या कर रखा है, आयरन है। अब आयरन के साथ जो आपका फ्लोरीन है वो एक वीक फील्ड लाइगेंड है आपका, और वीक फील्ड लाइगेंड कभी भी पेयरिंग नहीं करते हैं जिससे कि वो लो स्पिन ना बना, नहीं बनाएँगे। वीक फील्ड से हमेशा हाई स्पिन बनेगा, और अगर अंदर पेयरिंग नहीं होगी तो आपका जो कॉम्प्लेक्स बनेगा वो आपको इसमें आउटर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स बनेगा, क्योंकि बाहर वाले डी ऑर्बिटल यूज करेगा to form the complex with the iron, the six ligands of fluorine. तो इसमें हमें इनर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स नहीं मिलने वाला है। इसका आंसर हमारे पास क्या होगा, यहाँ पर हमें आउटर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स मिलेगा। तो जो आपका गलत स्टेटमेंट हो गई आपकी वो थर्ड है, तो आपको एग्जाम में थर्ड ऑप्शन पे टिक करना है, क्योंकि हमें इस क्वेश्चन के अंदर बताना है कि कौन सी स्टेटमेंट हमारी रॉन्ग है। तो थर्ड स्टेटमेंट हमारी रॉन्ग है। Then nickel chloride is outer orbital complex, that is also okay statement, correct statement, ठीक है। तो 96 के लिए हमारा आंसर क्या आ गया, 3 आ गया। 97 is a very easy question, PAN is, तो PAN is nothing but ये आपका पर ऑक्सी एसाइल नाइट्रेट हो जाएगा आपका, ठीक है। ये डेफिनेशन, ये आपका फुल फॉर्म आपको याद होनी चाहिए, PAN is peroxy acyl nitrate, okay. उसके बाद 98 नंबर, अब 98 नंबर क्या है, when HCl gas is passed through saturated solution of common salt, pure NaCl precipitated। देखो most of the questions HTET के जो होते हैं उनके अंदर ही आंसर्स गिवन होता है आपका। जैसे यहाँ इन्होंने बोल दिया कि NaCl आपका प्रेसिपिटेट हो गया, या तो हमें कैलकुलेट करना पड़ता कि प्रेसिपिटेशन हो रहा है या नहीं हो रहा है on the basis of the KSP values, तो वो एक बड़ा न्यूमेरिकल बन जाता। बढ़िया इन्होंने बोल दिया NaCl precipitate हो रहा है। और जब भी कभी कोई प्रेसिपिटेशन होता है आपका, जब भी कोई प्रेसिपिटेशन होता है, कोई भी प्रेसिपिटेशन होगा, तो आयनिक प्रोडक्ट आपका क्या हो जाएगा, आयनिक प्रोडक्ट आपका हमेशा बड़ा होता है as compare to the solubility product, as compare to the solubility product for the precipitation. This is the condition of precipitation. तो इस केस में जो ऑप्शन नंबर तीन है वो देखिए आप, ionic product of Na plus and Cl minus exceeds the solubility product of NaCl. That's why the precipitation occurs because ionic product ज्यादा हो गया आपका solubility product से। तो इसके लिए आंसर क्या आ गया 98 के लिए थ्री हमारा सही आंसर आ गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, 99 नंबर। 99 नंबर में क्या है, which of the following has the highest magnetic moment. अब इसके लिए हमें कैलकुलेट करना पड़ेगा हाईएस्ट किसके अंदर होगा आपका मैग्नेटिक मोमेंट, मतलब कि अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन जिसके अंदर सबसे ज्यादा होंगे ना उसके अंदर हाईएस्ट मैग्नेटिक मोमेंट हो जाएगा। जैसे M N C N six, जल्दी जल्दी करना पड़ेगा एग्जाम में, थ्री माइनस की बात करें तो एम एन हमारा प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट के अंदर है, माइनस थ्री और छह प्लस सी एन से आ गया तो प्लस थ्री, और एम एन प्लस थ्री कैसा सिस्टम हो जाएगा डी फोर। अब डी फोर सिस्टम के अंदर हमारा क्या बन जाएगा एक दो तीन चार, तो एक दो तीन और चार और पांच। अब देखो साइनाइड स्ट्रॉन्ग फील्ड लाइगेंड है तो ये पेयरिंग करवा लेगा, तो दो लाइगेंड यहाँ साइनाइड के आएंगे और एक पेयर कर लेगा अंदर, तो कितने बचे इलेक्ट्रॉन अनपेयर्ड, हमारे पास दो इलेक्ट्रॉन बचे, तो दो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन। तो यहां मैं लिख दूं कि इसमें इलेक्ट्रॉन कितने हैं, दो अनपेयर्ड, जिसमें सबसे ज्यादा अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होंगे उसका मैग्नेटिक मोमेंट सबसे ज्यादा होगा। अब iron C N six three plus में जो आयरन की ऑक्सीडेशन स्टेट है वो कितनी है, आयरन प्लस थ्री है, और आयरन प्लस थ्री कैसा सिस्टम है, डी फाइव सिस्टम है। अब डी फाइव सिस्टम में पांच इलेक्ट्रॉन कैसे भरोगे आप, एक दो तीन चार पांच, तो एक दो तीन चार पांच, बट क्या हो जाएगा साइनाइड स्ट्रॉन्ग फील्ड है तो पेयरिंग कर देगा, तो दो तो अंदर जाके पेयर कर लेंगे। अब पेयर बनाएंगे तो क्या बन जाएगा आपका, पेयर बनाने के बाद एक अनपेयर्ड बच जाएगा। तो इस केस में मैं बोल दूं कि यहां हमारे पास एक अनपेयर्ड बचा, दैट इज वन अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन, यहां दो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन, दो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन। उसके बाद iron F E F six three minus, अब F E F six three minus में क्या होगा, आयरन प्लस थ्री में है, डी फाइव सिस्टम है। अब डी फाइव सिस्टम में फ्लोरीन कैसा लाइगेंड है आपका, fluorine is a weak field, तो वीक फील्ड में कभी पेयरिंग नहीं करेगा, और इस केस में आपके पास पांच अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन आ जाएंगे आपके, और पांच अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन सबसे ज्यादा मैग्नेटिक मोमेंट कैरी करते हैं, तो आपका जो आंसर आ जाएगा वो आपके पास थर्ड आपका सही आंसर हो जाएगा फॉर द क्वेश्चन नंबर 99। सही है जी। अब C O F six three minus के लिए भी आप निकाल लेना, इससे कम ही रहेंगे आपके इलेक्ट्रॉन क्योंकि उसमें दोबारा से पेयरिंग करना स्टार्ट हो जाएगा आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 100।
Which is not true for a standard hydrogen electrode, कौन सी स्टेटमेंट सही नहीं है? देखो ये नोट वर्ड को जरूर ध्यान से पढ़ा करो, एग्जाम में गलती करवा देता है। The hydrogen ion concentration is 1 molar, बिल्कुल सही बात है। Temperature is 25 is also right, pressure of hydrogen is 1 bar, ये तीनों स्टेटमेंट सही है। जो गलत स्टेटमेंट है वो आपकी फोर्थ है। It contains a metallic conductor which does not absorb hydrogen, ये गलत स्टेटमेंट है भाई, क्योंकि जो मेटालिक कंडक्टर होता है इसमें प्लेटिनम की वायर होती है और प्लेटिनम की वायर आपका गुड कंडक्टर होता है और वो एब्जॉर्ब करता है हाइड्रोजन को, उसके सरफेस पर हाइड्रोजन एब्जॉर्ब होता है। तो जो गलत स्टेटमेंट है वो आपका फोर्थ है। तो क्वेश्चन नंबर 100 के लिए जो हमारा सही आंसर हो गया वो 4 हो गया हमारा सही आंसर। सो, अब नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 101। अब क्वेश्चन नंबर 101 में क्या बोल रहे हैं, spin angular momentum for electron is. अब इलेक्ट्रॉन के लिए स्पिन एंगुलर मोमेंटम का डायरेक्ट फॉर्मूला हमारे पास होता है, that is root of root of S S plus one H upon two pi, ठीक है। तो ये फॉर्मूला कहाँ गिवन है, ये फॉर्मूला ऑप्शन नंबर 1 के अंदर गिवन है, तो वन, वन जो आपका आंसर है 101 के लिए ये सही हो गया। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 102, which is the correct statement for P H three. अब देखो पी एच थ्री आपका ड्रैगो कंपाउंड है, याद रखना, this P H three is a Drago compound, तो it is less basic than N H three. तो अगर हम डाउन द ग्रुप हाइड्राइड्स में जाते हैं फिफ्टींथ ग्रुप में तो बेसिसिटी ऑब्वियसली कम होती है आपकी। तो ये बात सही है कि P H three N H three से कम बेसिक है, क्योंकि जितने भी हम नाइट्रोजनस बेसिस पढ़ते हैं वो ज़्यादा बेसिक होते हैं आपके। तो फर्स्ट स्टेटमेंट इज करेक्ट, तो पहली स्टेटमेंट ही आपका क्या हो गया, सही आंसर हो गया। बाकी सब स्टेटमेंट को भी चेक कर लेते हैं। It is less poisonous than N H three गलत है, क्योंकि आपका जो पी एच थ्री है वो ज़्यादा पॉइजनस है as compare to N H three, और बॉन्ड एंगल एन एच थ्री में ज़्यादा होगा as compare to P H three, क्योंकि पी एच थ्री ड्रैगो कंपाउंड है तो अप्रोक्सीमेटली 90 के आसपास बॉन्ड एंगल होगा। तो ये दोनों रॉन्ग स्टेटमेंट हो गई। It does not show reducing property, इसके पास हाइड्रोजन होते हैं तो रिड्यूसिंग प्रॉपर्टी शो करता है, ये भी रॉन्ग स्टेटमेंट है। तो 102 के लिए जो सही आंसर है आपका वो फर्स्ट है। 103, 103 number question, predict the product of the following reaction. तो देखो ये हमारा जो अमाइन है वो हमारा सेकेंडरी एरोमेटिक अमाइन है, और N A N O two H C L से हम क्या करते हैं, डाइएजोटाइजेशन करते हैं, लेकिन डाइएजोटाइजेशन प्राइमरी अमीन्स पे करते हैं। सेकेंडरी पे जब हम N A N O two H C L डालते हैं तो वहां से आपके पास क्या मिल जाता है, दैट इज एन एन ओ, ठीक है जी, नाइट्रोसामाइन मिलता है आपको, कि इस नाइट्रोजन पर आपके पास एन एन ओ लग जाता है आपका। डायरेक्टली आपको याद करना है, मैकेनिज्म थोड़ा बड़ा हो जाएगा। प्राइमरी पर आपका एन टू सी एल बन जाएगा, सेकेंडरी पर आपका एन एन ओ बन जाएगा। तो 103 के लिए आपका आंसर हो गया सेकंड। उसके बाद 104 नंबर क्वेश्चन, यहां बोला गया है ट्राइक्लोरोएसिटल्डिहाइड सी सी एल थ्री सी एच ओ, जिसको ट्राइक्लोरोएसिटल्डिहाइड लिखा गया है, Reacts with chlorobenzene in the presence of sulphuric acid produces. तो इससे क्या मिल रहा है? देखो यहाँ मैंने रिएक्शन लिख दिया आपके लिए कि जो आपका ट्राइक्लोरोएसिटल्डिहाइड है, देखो ये क्या है आपका, this is the trichloroacetaldehyde, ये हमारा ट्राइक्लोरोएसिटल्डिहाइड है। जब ये क्लोरोबेंजीन के दो मॉलिक्यूल के साथ रिएक्ट करता है तो यहाँ से क्या बन जाता है, यहाँ से आपके पास ये कंपाउंड बन जाता है आपका, दिस इज द डाइक्लोरोबेंजीन, बीच में सी एच और सी एल थ्री। इसको क्या बोलते हैं, डी डी टी बोलते हैं। देखो कभी कभी आपसे ये नाम से पूछ लेगा, कभी कभी स्ट्रक्चर से पूछ लेगा। तो यहाँ आपको स्ट्रक्चर से पूछ लिया है, तो C C L three C H that is your आपके पास डाइक्लोरो, डाई, दो, दोनों साइड में क्या है, क्लोरोबेंजीन है, तो डाइक्लोरोबेंजीन, ठीक है, एंड आपके पास दिस इज सी सी एल थ्री। तो ये हमारा क्या है, ये हमारा डी डी टी का स्ट्रक्चर है आपका, D D T that is the pesticide और इंसेक्टिसाइड जो हमारा रहता है, तो डी डी टी का फॉर्मूला है ये आपका। आ, अगर स्ट्रक्चर ना देगा तो नाम दे देगा, दे देगा फिर आपको चार की डी डी टी या कोई और कंपाउंड देके पूछ लेगा इस रिएक्शन से कौन सा कंपाउंड बना है। तो याद होना चाहिए डी डी टी और डी डी टी का स्ट्रक्चर दोनों क्या है, dichlorobenzene and C H C L three is D D T. उसके बाद 105 नंबर, 105 में क्या है, IUPAC name of the given compound is. अब इसके लिए हमें आर एस और ई जेड निकालना है। देखो क्योंकि ये सेंटर है डबल बॉन्ड का जहां ई जेड निकाल सकते हैं और ये सेंटर है जहां आर एस निकाल सकते हैं। तो आप क्या करो, आप यहाँ पर ये ई जेड निकाल लो। जैसे फर्स्ट प्रायोरिटी किसको आ जाएगी, ब्रोमीन को, एंड यहाँ पर आपके पास जो फर्स्ट प्रायोरिटी होगी ये आपका मिथाइल को मिल जाएगा। तो दोनों फर्स्ट प्रायोरिटी सेंटर्स कहाँ हैं, सेम साइड में है, तो सेम साइड के लिए हम क्या वर्ड यूज करते हैं, जेड यूज करते हैं। तो यहाँ पर अगर मैं नंबरिंग करूँ वन टू थ्री फोर, तो फोर नंबर पे क्या आ रहा है आपका, जेड आ रहा है। और फोर पे जेड यहाँ आ रहा है, यहाँ नहीं आ रहा है, यहाँ भी नहीं आ रहा और यहाँ भी नहीं आ रहा। आपका आंसर क्या हो गया, ए हो गया। कंप्लीट आईयूपीएसी मत करना क्योंकि उससे आपको फिर टाइम वेस्ट होगा आपका। इसमें ट्राई करो जितना मिनिमम एफर्ट के साथ आंसर निकल जाए। तो फोर पे जेड आपका 105 के लिए एक आंसर सही आ गया, क्योंकि HTET में हमें एक मिनट में एक ही क्वेश्चन को करना है, उससे भी कम टाइम में। 106 नंबर, तो 106 में क्या है, C six H five C H two O H H B R then K C N then H three O plus. तो इससे के लिए क्या होगा आपका, तो इसको हम कुछ इस तरह से लिख सकते हैं कि C six H five C H two O H, तो ये सी एच टू ओ एच आ गया। इस पर अगर एच बी आर डाल दें, एच बी आर, तो ये क्या करेगा आपका, कैटायन बना देगा आपका, क्योंकि यहाँ एच प्लस प्रोटोनेशन करेगा and then C H two plus बन जाएगा आपका। उसके बाद के सी एन अगर डाल देंगे तो के सी एन आपका, ये सी एन माइनस आपका यहाँ पॉजिटिव चार्ज पे चला जाएगा, तो ये आपका बना लेगा C H two C N, C H two C N. और उसके बाद अगर हम हीट कर दें और एच थ्री ओ प्लस से हाइड्रोलिसिस कर दें तो जो सी एन है, वो जो सी एन का हाइड्रोलिसिस होता है वो किस में हो जाता है, सी ओ एच में कन्वर्ट हो जाता है। तो यहाँ से क्या रहेगा, यहाँ से आपका C H two C double bond O H बन जाएगा। देखो ये बेंजोइक एसिड नहीं है, याद रखना। समटाइम्स हम क्या करते हैं एग्जाम में कंफ्यूजन के लिए एग्जामिनर ने एक बेंजोइक सबसे पहले दिया है, बट ये आपका फिनाइल और फिर ये दो कार्बन को इथेन बोलेंगे, तो this is the phenyl ethanoic acid है आपका ये। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हमारा टू होगा, phenyl ethanoic acid, benzoic acid नहीं होगा। बेंजोइक एसिड में तो बेंजीन के बाद directly C double bond O H लगेगा। तो 106 नंबर क्वेश्चन के लिए आपका जो सही आंसर हो गया वो सेकंड हो गया आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, 107, 107 number, which of the following reaction is not involved in thermite process. अब बेसिकली जो थर्माइट प्रोसेस है वो क्या रहता है कि उसके अंदर हम एल्यूमिनियम पाउडर यूज करते हैं एज ए रिड्यूसिंग एजेंट, और किसी भी मेटल ऑक्साइड को हम क्या करते हैं उसमें रिड्यूस करते हैं, और जो आपका एल्यूमिनियम है वो ऑक्सीडाइज हो जाता है एल्यूमिनियम ऑक्साइड में। तो इसीलिए याद रखना कि थर्माइट प्रोसेस में एल्यूमिनियम मेटल को as a reducing agent use करते हैं। तो देखो इस प्रोसेस के अंदर मैंगनीज के साथ यूज किया गया एल्यूमिनियम, क्रोमियम के साथ एल्यूमिनियम यूज किया गया है, यहाँ बोरोन के साथ एल्यूमिनियम यूज किया गया है। तो ये प्रोसेस तीन तो सही है आपकी, इसमें कोई दिक्कत नहीं है आपकी। लेकिन यहाँ पर जो ये थर्ड प्रोसेस है इसमें एल्यूमिनियम को यूज ही नहीं किया गया है, एल्यूमिनियम प्रोडक्ट साइड में बता रहा है ये। तो थर्माइट प्रोसेस में ऐसा नहीं होता कि एल्यूमिनियम प्रोडक्ट साइड में हो आपका, रिएक्टेंट साइड में ही एल्यूमिनियम रहेगा, क्योंकि aluminium as a metal as acts as a reducing agent. तो 107 के लिए इन्होंने पूछा कौन सी प्रोसेस थर्माइट के लिए नहीं होगी, तो आंसर क्या हो जाएगा 107 के लिए तीन नंबर हो जाएगा आपका। 108 नंबर देखिए, which of the following is not a resonating structure for the phenoxide ion. अब ध्यान से देखना है बस इन, इन सब स्ट्रक्चर्स को आपको। तो इसमें अगर आप ध्यान से देखोगे तो आपका जो फोर्थ नंबर स्ट्रक्चर है वो आपका सही आंसर हो जाएगा, क्योंकि देखो कार्बन पर पाँच बॉन्ड तो कभी होते नहीं है, और इस कार्बन पर देखो दो डबल बॉन्ड यहाँ, दो डबल बॉन्ड यहाँ और एक आपका सिंगल बॉन्ड यहाँ, मतलब ऐसा तो पॉसिबल हो ही नहीं सकता कि कार्बन पर पाँच बॉन्ड हो। तो ये वाली रेजोनेंस स्ट्रक्चर पॉसिबल नहीं होगी, इस पर टिक करो और आंसर पे बढ़ जाओ आगे। 108 के लिए फोर्थ आंसर सही होगा। उसके बाद 109, 109, hair cream is an example of which of the following type of colloid. तो ये सरफेस केमिस्ट्री में आपको कोलोइड्स वाले चैप्टर के अंदर एक टेबल दे रखा है, वो डायरेक्टली आपको याद करना है। तो इसमें आपका हेयर क्रीम किस कैटेगरी में आ जाएगा, इमल्सन की कैटेगरी में आ जाएगा आपका। 110 number, product formed in the following pericyclic reaction will be. तो देखो इस केस के अंदर आपका बहुत ही इजी पेरिसाइक्लिक रिएक्शन दे रखी है ये। तो इस केस में क्या किया है इन्होंने, हाइड्रोजन, यहाँ डबल बॉन्ड और ये आपका सी एच थ्री है, और यहाँ आपके पास क्या है, सी एच थ्री है। तो ये आपकी पेरिसाइक्लिक में भी डिफरेंट डिफरेंट रिएक्शंस होती है हमारे, इलेक्ट्रोसाइक्लिक, सिग्माट्रोपिक, डील्स एल्डर, ठीक है, साइक्लोएडिशन, ग्रुप ट्रांसफर्स। तो उसमें ये सिंपल इलेक्ट्रोसाइक्लिक रिएक्शन है, इसको हम बोलते हैं इलेक्ट्रोसाइक्लिक रिंग क्लोजिंग और रिंग ओपनिंग। तो क्या होगा, डबल बॉन्ड यहाँ आ जाएगा, ये बॉन्ड यहाँ शिफ्ट होगा आपका, मतलब डबल बॉन्ड कन्वर्ट हो गया सिंगल बॉन्ड में और ये वाला डबल बॉन्ड आगे शिफ्ट हो गया। तो इससे क्या होगा, ये रिंग बन जाएगी फोर मेंबर रिंग, डबल बॉन्ड यहाँ बना और यहाँ क्या है सी एच थ्री और यहाँ क्या है सी एच थ्री, एक ही सिंगल स्टेप रिएक्शन है। एक्चुअली डिफिकल्ट तब बनता है जब इसमें स्टीरियोकेमिस्ट्री पूछता है आपसे, बट इसने स्टीरियोकेमिस्ट्री पूछा नहीं है, तो this is a very easy question. With the help of the options we can also eliminate the other options. तो इसके लिए जो सही आंसर आ रहा है, डबल बॉन्ड यहाँ है और मिथाइल दोनों दूसरे कार्बन्स पर हैं, तो आंसर आपका ए सही आ गया 110 नंबर क्वेश्चन के लिए। ठीक है, इसके बाद करते हैं 111 नंबर क्वेश्चन। तो 111, 111 नंबर क्वेश्चन में क्या है, which of the following is right for diprotic acid. अब डाइप्रोटिक एसिड में क्या होगा, जहाँ आपके पास दो प्रोटॉन्स होंगे और उन दोनों के लिए अलग-अलग एसिड डिसोसिएशन कांस्टेंट होगा, तो वहाँ याद रखिएगा कि first acid dissociation constant is always higher than the second dissociation constant. तो answer for this question will be the second. तो K A two is always greater as compare to the K A, K A one is always greater than K A two. तो for question number 111 correct answer will be 2। Question number 112, this is the 112 number question. Methanol on heating with salicylic, salicylic acid and a few drops of concentrated H2SO4 gives the smell of. तो इससे हमें क्या मिलेगा, यहाँ देखिएगा, अब मैंने रिएक्शन दिखाया आपके साइड में क्योंकि ऐसे डायरेक्टली पता नहीं लगेगा इसको। तो देखो ये है हमारा सैलिसिलिक एसिड, ये रिएक्शन आपको पता होना चाहिए, कभी-कभी रिएक्शन पूछ लेगा, कभी नाम की फॉर्म में पूछ लेगा आपसे। तो यहाँ देखो मिथेनॉल डाल रखा है और इन प्रेजेंस ऑफ एसिड, तो यहाँ क्या बनता है, ये बनता है मिथाइल सैलिसाइलेट। ये वाला नाम भी याद रखना, मिथाइल सैलिसिलेट। इसको बोलते हैं oil of wintergreen, common name है इसका ऑयल ऑफ विंटरग्रीन। तो 112 के लिए हमारा आंसर क्या हो गया, 2 हो गया, बट इसके साथ आपको एक्स्ट्रा एडिशन भी कर लो कि ऑयल ऑफ विंटरग्रीन का जो कॉमन नेम होता है, जो आपका आईयूपीएसी नेम है, वो मिथाइल सैलिसिलेट बोलेंगे हम केमिकल नेम। एंड स्ट्रक्चर इसके पास क्या आ जाएगा कि देखो यहाँ पे C double bond O O C H three, ये बात याद रखना कि इसमें एक तो ओ एच ग्रुप है आपका और ये जो एसिड ग्रुप है इसका मिथाइलेशन हो गया है आपका, ओ एम ई लग गया है यहाँ पे, तो ओ एम ई लग गया आपका। तो एसिड को हमने एस्टर के अंदर कन्वर्ट कर दिया with the help of the methanol. तो methyl salicylate is an ester which is called as the oil of wintergreen. So 112 के लिए आंसर क्या आ गया, 2 आ गया।
113 देखो, अब 113 में क्या है, which of the following is carbonate ore of zinc. तो ये ओर्स भी आपको और और उनके मिनरल्स वगैरह आपको याद करने पड़ेंगे, तो इसके लिए सेकंड आपका सही आंसर है that is calamine. Question number 114, F, अब इसमें बोला इन्होंने कि देखो मैच द फॉलोइंग, मतलब इस तरह से करना है कि कौन कौन सा सही मैच हो रहा है। अब ये बोल रहा है F E C L three in water का जो सॉल्यूशन होगा क्या वो बेसिक होगा? नहीं, वो हमारा एसिडिक सॉल्यूशन होगा, that is acidic solution. N H four C L in water का जो सॉल्यूशन होगा वो हमारा एसिडिक होगा, तो यस ये सॉल्यूशन हमारा कैसा हो गया, एसिडिक हो गया, बिल्कुल सही है। Ammonium acetate in water acid, acidic होगा? नहीं, ये अप्रोक्सीमेटली हमारा कैसा होता है, न्यूट्रल होता है हमारा। N A two O C three in water ये बेसिक होता है, यस दिस इज बेसिक, ठीक है। तो इसमें आपको बताना है which is not correctly matched. तो देखो कौन कौन मैच नहीं किया, एक तो आपका जो ऑप्शन नंबर ए है ये गलत है और ऑप्शन नंबर सी गलत है आपका, बी ने मैच कर लिया और डी ने मैच कर लिया, तो कौन सा मैच नहीं किया, ए और सी मैच नहीं किया, तो इसके लिए आंसर क्या जाएगा आपका 114 के लिए 3 आंसर आ गया A and C. Basically ammonium acetate से भी कर सकते थे आप, अमोनियम एसिटेट जनरली हम बफर सॉल्यूशन यूज करते हैं, पीएच ऑलमोस्ट न्यूट्रल के आसपास वाटर के अंदर इसका रहता है, तो यहाँ पर आपके पास इससे भी आप कर सकते थे, बट ठीक है अगर कंप्लीट कंसेप्ट पता है then also you can go with the option number 3। उसके बाद 115 नंबर क्वेश्चन है, a compound which can be used in the space vehicles both to absorb CO2 and liberate O2 is। तो इस केस में जो आपका आता है that is used as Na2O2, क्योंकि Na2O2 क्या है, पेरोक्साइड है आपका, that is the Na2O2 में जो O2 2 minus oxidation O2 है वो O2 2 minus form में है, ये पेरोक्साइड है हमारा, तो ये आपका CO2 को एब्जॉर्ब करने में और O2 को लिबरेट करने में हेल्प करता है स्पेस व्हीकल्स के अंदर। तो answer will be the third for this question number 115। 116 number question, the number of angular nodes for d orbitals are. अब ये इसके लिए टेबल आपको पता होना चाहिए कि अगर आपका एल की वैल्यू 0 है, 1 है, 2 है, 3 है, तो ये 0 होता है एस के लिए, फिर पी के लिए, डी के लिए और एफ के लिए। तो ये जो एल की वैल्यू होता है यही हमारा क्या होता है, एंगुलर नोड्स होता है। This is the angular node. Radial node हमारा n minus L minus one होता है, टोटल नोड हमारा एन माइनस वन होता है, बट एंगुलर नोड हमारा एल होता है। तो अब डी के लिए बताना है तो डी के लिए वैल्यू क्या आ रही है, 2 आ रही है आपकी, तो आपका आंसर क्या हो गया for the question number 116, the correct answer will be third, जो कि 2 है आपका, तो 2 नोड होंगे हमारे एंगुलर नोड्स। 117 नंबर क्वेश्चन देखो, a factory produces 40 kilogram of calcium in 2 hours by electrolysis, How much aluminium can be produce by the same current in two hours. देखो टाइम भी सेम है, करंट भी सेम है, मतलब तो फैराडे सेकंड लॉ लगेगा आपका। अगर टाइम अलग होता और करंट भी अलग होता तो फैराडे फर्स्ट लॉ लगता हमारा, बट अभी हमारा फैराडे सेकंड लॉ लगेगा। तो according to Faraday second law, according to Faraday's second law, Faraday second law के अकॉर्डिंगली हमारा क्या होता है कि जो रेशो होता है आपका दो एलिमेंट्स का, दो आपके पास कंपाउंड्स का, वो उसके वेट बाय इक्विवेलेंट वेट की रेशो में रहता है। तो जैसे मैं यहाँ लिख दूंगा weight of calcium by equivalent weight of calcium, वो इक्वल होगा आपका that is weight of aluminium by equivalent weight of aluminium. अब कैल्शियम का वेट इन्होंने बताया कि 40 किलोग्राम डिपॉजिट हो रहा है, तो ये आ गया 40 किलोग्राम डिवाइड बाय कैल्शियम का इक्विवेलेंट वेट कितना है, कैल्शियम पे जो चार्ज होता है कैल्शियम 2 प्लस होता है, तो 40 ग्राम आपके पास ये है, तो 40 ग्राम को हम क्या करेंगे, atomic weight of calcium is 40 gram, तो हम इसका जो इक्विवेलेंट वेट लेंगे that we will be taking as what 20, क्योंकि 40 बाय 2 जो इसका एन फैक्टर हो जाएगा वो 2 हो जाएगा। रेशो है तो कोई दिक्कत नहीं है आपका, यूनिट्स वगैरह का भी कोई इशू नहीं है, रेशो के अंदर ज्यादा कुछ इशू आता नहीं है यूनिट्स का, ठीक है। तो यहां से आपका क्योंकि किलोग्राम में ही आपके आंसर दे रखे हैं। देन वेट ऑफ एल्यूमिनियम हमें निकालना है कितना डिपॉजिट होगा, और इक्विवेलेंट वेट हमारा क्या होगा 27 बाय 3, क्योंकि एल्यूमिनियम पे 3 पॉजिटिव चार्ज होगा तो वहां पर आपका इक्विवेलेंट वेट 9 आ जाएगा आपका, तो ये 9 आ गया आपका। तो यहां से 40 इंटू नाइन बाय ट्वेंटी हम करेंगे, that will be weight of aluminium, और ये हमारा आ गया 18 किलोग्राम, ठीक है। तो फैराडे सेकंड लॉ के बेसिस पर आपको ये कैलकुलेशन करना था और इसके लिए जो आंसर है वो 18 किलोग्राम आपका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर 118, अब ये पीरियडिक प्रॉपर्टीज का काफी आसान क्वेश्चन है। Which of the following properties of alkali metal increases as the atomic number rises और इंक्रीजेस? जैसे जैसे एटॉमिक नंबर बढ़ेगा तो वैसे वैसे क्या प्रॉपर्टी आपकी इंक्रीज होगी। तो आप ऐसे याद रख लो कि देखो डाउन द ग्रुप जाते हैं तो क्या होता है आपका, down the group atomic number बढ़ता है, सेल बढ़ता है, तो वहां क्या क्या बातें होती हैं। Metallic character down the group क्या होता है आपका, इंक्रीज होता है, बिल्कुल सही है। आयनिक रेडियस नीचे की तरफ जाते हैं डाउन द ग्रुप तो इंक्रीज होता है। मेल्टिंग पॉइंट हम डायरेक्टली नहीं बोल सकते इंक्रीज होता है, क्योंकि मेल्टिंग पॉइंट आपका इंटरमोलिकुलर फोर्सेस पे डिपेंड करता है, जैसे कि हाइड्रोजन बॉन्डिंग हो गई या कुछ और फोर्सेस हो गई, तो नीचे की तरफ ना ज्यादा होने की बजाय ऊपर हो सकता है ज्यादा हो because of the hydrogen bonding, जैसे सिक्सटींथ ग्रुप में भी होता है और फिफ्टींथ ग्रुप में भी होता है आपका। तो डेंसिटी हमारा डाउन द ग्रुप जाओगे तो आपके पास क्या होगा, इंक्रीज करेगा आपका, ठीक है। देन आयनाइजेशन एंथैल्पी यहाँ हमारे पास क्या होगा, ionization enthalpy will also decrease, मतलब आयनाइजेशन एंथैल्पी हमारा डिक्रीज करेगा, मेल्टिंग पॉइंट हमारा इंक्रीज नहीं करेगा, कोई इरेगुलर ट्रेंड हो सकता है। और आयनाइजेशन एंथैल्पी का ट्रेंड भी हमारा क्या होगा, that will be also a irregular, मतलब इंक्रीज करेगा डाउन द ग्रुप।
डाउन द ग्रुप डिक्रीज करेगा। जिसका बड़ा साइज होगा उसके लिए आयनाइजेशन एंथैल्पी की वैल्यू कम रिक्वायर्ड होगी हमें। तो यहाँ हमारा आंसर हो जाएगा ए, बी और डी। तो 118 नंबर क्वेश्चन के लिए जो सही आंसर है that is A, B and D correct answer है आपका। उसके बाद 119 नंबर क्वेश्चन 119, alkali metal dissolved in liquid ammonia, then which of the following observation is not true. तो सोडियम इन लिक्विड अमोनिया के लिए कौन सा ऑब्जर्वेशन ट्रू नहीं है? It becomes bronze colour on concentration, बिल्कुल सही है। Solution turns blue due to the solvent electron, this is also the correct statement. अब होता क्या है कि सोडियम इन लिक्विड अमोनिया जो सॉल्यूशन होता है वो हमारा पैरामैग्नेटिक नेचर का होता है, that is paramagnetic nature, diamagnetic नहीं होता वो। तो 119 के लिए जो सही आंसर आ जाएगा वो 3, क्योंकि हमें गलत स्टेटमेंट बतानी है, कौन सी सही नहीं है। हाँ, कंडक्टिंग सॉल्यूशन होता है, ये भी स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। 120 नंबर क्वेश्चन हमारा है, what will be the solubility product of A X three. अब ए एक्स थ्री को जब डिसोसिएट करोगे तो ये आपका डिसोसिएट होगा, अगर मैं बात करूंगा तो ए थ्री प्लस में प्लस थ्री ऑफ एक्स माइनस में। हमें यहाँ के स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट देखने हैं। इसके लिए फॉर्मूला बता देता हूं मैं आपको, शॉर्ट फॉर्मूला, कि अगर आपको केएसपी निकालना है तो आप फॉर्मूला याद रख लो, x की पावर x, y की पावर y और s की पावर x प्लस y। ये x है यहाँ का स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट, y है यहाँ का स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट। तो 1 की पावर 1 इंटू 3 की पावर 3 इंटू s की पावर 1 प्लस 3, तो कितना हो गया 27 s की पावर 4। तो केएसपी की वैल्यू क्या आ गई, 27 s power 4, and the correct answer for this question number 120 is first. तो ये देखो HTET में आपका हमने 90 से 120 क्वेश्चंस को डिस्कस कर लिया है, क्योंकि आपका जो जनरल सेक्शन रहता है वो 90 क्वेश्चंस तक रहता है। फिर उसके बाद 91 से लेके 150 तक आपके केमिस्ट्री क्वेश्चंस आते हैं। तो उसके अंदर से हमने ये 30 क्वेश्चंस इस पार्ट 1 के अंदर डिस्कस कर लिए हैं। अब पार्ट 2 के अंदर हम 121 टू 150 क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे इस HTET 2020 के पेपर के। तो मिलते हैं आप सबके साथ नेक्स्ट सेशन के अंदर, पार्ट 2 के अंदर। तब तक के लिए आप सब ये सॉल्यूशंस करते रहिए और अपना प्रैक्टिस करते रहिए। Thank you for joining, take care.